आज हमारे पास एक Vivo Y53 mobile repair होने के लिए आया है और इससे प्रॉब्लम है ये दोनों IMEI number same to same है। सिम कार्ड लगाने से कोई नेटवर्क शो नहीं होता, insert SIM card, no service, emergency call, ये सब प्रॉब्लम है। और सबसे पहले मैं आपको IMEI शो कराता हूँ, स्टार हैश जीरो सिक्स हैश दबा के, स्टार हैश जीरो सिक्स हैश। और ये देख सकते हैं दोनों IMEI same to same है, मतलब कि इसका IMEI नंबर ख़राब हो गया। और इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे हम लोग इस मोबाइल का ओरिजिनल IMEI repair कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। और IMEI चेंज करना इलीगल है, नहीं तो आपको जेल भी जाना पड़ेगा। IMEI कभी भी चेंज करने के लिए करने को ट्राई मत करो, ठीक है। हमेशा ओरिजिनल IMEI repair करो। तो मेरे पास इस मोबाइल का ओरिजिनल डब्बा है, बॉक्स है, और उसमें उसका IMEI नंबर भी है, तो इसलिए मैं आ, इस मोबाइल में वही ओरिजिनल IMEI नंबर से इसका रिपेयर कर दूंगा। तो इधर देखो वर्जन 1.12.4, इसको हम लोग डाउनग्रेड Downgrade करेंगे सबसे पहले। और Downgrade करने के लिए आपको एक फाइल का ज़रूरत पड़ेगा, Downgrade file Vivo Y53 का, और जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। सबसे पहले मैं पीसी के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ मोबाइल को, क्योंकि मैंने अपने पीसी में ये फाइल को रखा है, ठीक है। उसके बाद कॉपी करके डायरेक्ट मोबाइल का जो फ़ोन स्टोरेज है वहाँ पे कॉपी कर देंगे ये फाइल 1.11.1 कॉपी किया और यहाँ पे देख सकते हैं वीवो का इस मोबाइल का जो इंटरनल स्टोरेज है यानी कि फ़ोन स्टोरेज, यहाँ पे हम लोग इसको पेस्ट कर देंगे ये Downgrade file. तो आप कोई मेमोरी कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं, कोई बात नहीं। तो कॉपी हो गया। अभी हम लोग यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये वाला ये वर्जन का फाइल चाहिए आपको 1.11.1। तो इसको क्लोज कर देते हैं। अभी पीसी का काम हो गया है, तो यूएसबी को भी रिमूव कर लेंगे। या तो वॉल्यूम अप या वॉल्यूम डाउन से हम लोगों को रिकवरी मेनू में जाके इस फ्लैश फाइल को या Downgrade file को अपडेट करना है रिकवरी मेनू से। तो स्विच ऑफ कर दिया। अभी वॉल्यूम अप और पावर बटन प्रेस करके एक बार ट्राई करेंगे इसमें। कभी कभार ऐसा होता है कि वॉल्यूम डाउन से भी रिकवरी मेनू आते हैं, तो वॉल्यूम अप से ट्राई कर लेते हैं। जब वीवो लिखा आता है तो पावर की छोड़ देना है आपको।
और वॉल्यूम अप की को कंटिन्यूअसली प्रेस करके रखना है। यहाँ पे वीवो रिकवरी लिखा आएगा, ये रिकवरी मेनू है। तो यहाँ पे जाना है आपको इंस्टॉल अपडेट, तीन नंबर ऑप्शन पे वॉल्यूम डाउन से अभी सिलेक्ट करेंगे इंस्टॉल अपडेट। अभी पावर बटन मारेंगे और यहाँ पे फ़ोन मेमोरी सिलेक्ट करेंगे और ये 1.11.1 पे लेके पावर बटन प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका सिस्टम को डाउनग्रेड कर देगा। यहाँ पे दिखेगा कि सिस्टम अपडेटिंग, बट ऐसा नहीं है, आपका जो सॉफ्टवेयर है मोबाइल का उसको डाउनग्रेड कर देगा। और इस प्रोसेस में आपको दो चार मिनट टाइम लगेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। Downgrade इसलिए करना पड़ता है क्योंकि ये इसका कोई भी मोबाइल का सॉफ्टवेयर अपडेट होने से डायग्नोस्टिक पोर्ट एनेबल नहीं होते हैं। अगर डायग्नोस्टिक पोर्ट एनेबल नहीं होता है तो imei repair करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसलिए किसी किसी मोबाइल का सॉफ्टवेयर को डाउनग्रेड करना पड़ना पड़ता है, ये ज़रूरी है। कभी कभार आपको यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट हो गया, तो अभी बैक आके सॉरी पावर ऑफ पे टैप हो गया, कोई नहीं, आपको रीस्टार्ट करना था। मैं मोबाइल को अभी ऑन कर देता हूँ। रीस्टार्ट होने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस लेगा। और डायग्नोस्टिक एनेबल करने के बाद अगर आपके पीसी में या डिवाइस मैनेजर पे डायग्नोस्टिक पोर्ट शो नहीं होता है तो उसके लिए आपको डायग्नोस्टिक एनेबल ड्राइवर को भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके एक बार चेक कर लेना, डायग्नोस्टिक एनेबल पोर्ट ड्राइवर, ठीक है, उसको इंस्टॉल करके रखना है आपके सिस्टम या पीसी में। अभी तो मोबाइल का काम हो गया, अभी जाएंगे हम लोग सीधा पीसी पे और ईएमटी डंगल, नहीं तो कोई भी आप क्वालकॉम imei repair tool से भी अभी काम कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि ईएमटी डंगल ही आपको चाहिए, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे एक दो मिनट टाइम और ले रहा है, कोई नहीं, हम लोग वेट कर लेते हैं। ये प्रोसेस होने के बाद आपका मोबाइल डाउनग्रेड तो सक्सेसफुली हो जाएगा। कभी कभार ऑटोमेटिकली IMEI भी रिपेयर हो जाते हैं। अगर हो गया तो कोई बात नहीं, नहीं हो गया तो हम लोग करेंगे आगे। वीडियो के साथ बने रहिए। अबाउट फ़ोन में जाके आपको अभी वर्जन दिखाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर वर्जन 1.11.1 है, इससे पहले 1.12 था। तो बैक आके एक बार IMEI चेक कर लेते हैं, देखते हैं कि IMEI repair हो गया या नहीं। तो उसके लिए star hash zero six hash ना, ये IMEI repair नहीं हुआ, कोई नहीं। अभी आपको पीसी के साथ मोबाइल को कनेक्ट कर देना है यूएसबी केबल से, और हमेशा अच्छा यूएसबी केबल आपको यूज़ करना है। तो अभी डायलर पे जाके डायलर पे जाके star hash double five eight hash आपको डायल करना है, डबल फाइव एट हैश। और यहाँ पे आपको दो number option quality verification test यहाँ, और नीचे आपको डिबगिंग पोर्ट इसको चेक लगा देना है। और अपने कंप्यूटर के डिवाइस मैनेजर पे जाके आपको चेक करना है कि डायग्नोस्टिक पोर्ट एनेबल हुआ या नहीं हुआ। और उससे पहले क्वालकॉम IMEI repair tool, नहीं तो यूएमटी टूल का जी इंटरनेशनल वाला जो सेटअप होता है जीएसएम वाला, उसको ओपन कर लेंगे। और यहाँ पे कुछ एक्सेप्ट करना है टूल को, ठीक है। तो ये टूल तो आ गया। अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे, एक बार चेक करके स्कैन करके देखेंगे डायग्नोस्टिक पोर्ट बना या नहीं बना। नहीं बना क्योंकि आ, मेरे सिस्टम में डायग्नोस्टिक एनेबल का कोई एनेबल का कोई ड्राइवर इंस्टॉल नहीं है। तो मैं वीडियो को पॉज करके ड्राइवर को भी इंस्टॉल कर लेता हूँ, नहीं तो वीडियो और लंबा होगा। कोई नहीं, आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दिया जाएगा, diagnostic enable port driver Windows. अभी मैंने ड्राइवर इंस्टॉल कर दिया और डायग्नोस्टिक पोर्ट भी आ गया, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे मेरा जो ओरिजिनल IMEI है उसको सिलेक्ट करने से सिलेक्ट करने उससे पहले क्यूसी यूनिवर्सल पे जाएंगे, यहाँ पे क्यूसी और IMEI 1 IMEI 2 पे चेक लगा के ओरिजिनल जो IMEI मेरे पास है इस मोबाइल का उसी को राइट करेंगे। आपको IMEI कभी भी चेंज नहीं करना है, पकड़े जाओगे तो जेल जाना पड़ेगा। कोई नहीं, यहाँ पे दो नंबर IMEI को भी डाल देते हैं और मेथड पे टैप करके UMT method 1 और राइट कर देंगे आसानी से, ठीक है।
और इसके बाद हाँ ये दोनों imei repair और राइट हो गया। तो इस तरह से आप Vivo Y53 का imei repair बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। अगर आपको कोई मोबाइल रिपेयर करना है, मोबाइल के बारे में कुछ भी जानकारी लेना है, सॉफ्टवेयर हो हार्डवेयर हो, तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे कांटेक्ट नंबर अबाउट में नहीं तो मेरे वेबसाइट में जाके आप मेरा कांटेक्ट नंबर वहाँ से मिल सकता है आपको। वहाँ पे जाके मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हैं या कोई मोबाइल रिपेयर करने के लिए कोरियर कर सकते हैं। अभी हम लोग मोबाइल को रिबूट या रीस्टार्ट करके एक बार imei repair हुआ या नहीं हुआ चेक करेंगे। और अगर वीडियो से कुछ आपको सीखने को मिला है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके, नहीं तो फॉलो करके इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है। और इस तरह का टेक्निकल मोबाइल रिपेयरिंग का वीडियो देखने के लिए अगर आप चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन भी एनेबल कर देना, ठीक है। अभी imei चेक कर लेते हैं, स्टार हैश जीरो सिक्स हैश देख सकते हैं यहाँ पे imei भी अच्छी तरह से रिपेयर हो गया। तो वीडियो को अंत तक देखा उसके लिए शुक्रिया। आप मेरे वीडियो को देखते रहिए, फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए। Thanks for watching. आज हमारे पास एक Vivo Y53।